इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Doctor JPG organic curry leaves powder यानी कि प्रत्येक 100 ग्राम एक प्राकृतिक जैविक उत्पाद है और सिंथेटिक कीटनाशकों, उर्वरकों और परिरक्षकों के बिना उगाया जाता है। इसके अलावा इसे USDA organic, India organic और आईएसओ प्रमाणित सुविधाओं में संसाधित किया जाता है और ये रसायन मुक्त है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये बालों के रोम छिद्रों को सांस लेने में मदद कर सकता है। खोपड़ी की बहाली प्रक्रिया, बालों का गिरना कम करना, बालों का पतला होना, समय से पहले बालों का सफ़ेद होना, क्षतिग्रस्त बाल, कमजोर और बंद बाल। दो, कार्बनिक करी पत्ते के पाउडर का पेस्ट सूजन वाली त्वचा पर लगाया जा सकता है। पहली डिग्री जलता है, खरोंच और फोड़े की तरह त्वचा का फटना। तीन, ये यकृत को किसी भी मुक्त कणों के साथ साथ जीवाणु या वायरल हमलों से बचाने में मदद कर सकता है, जिससे संक्रमण हो सकता है। चार, यह इंसुलिन बनाने वाली अग्नाशयी कोशिकाओं को उत्तेजित करने में मदद कर सकता है। पाँच, करी पत्ते में कुछ रासायनिक घटक पाए जाते हैं, जैसे कि फिनोल, जो प्रोस्टेट कैंसर, कोलोरेक्टल कैंसर और ल्यूकेमिया जैसे कैंसर में मदद कर सकते हैं। छः, इसमें एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन ए, बी, सी और ई होते हैं, जो ऑक्सीडेटिव तनाव को कम करने में मदद कर सकते हैं और फ्री रेडिकल स्कैवेंजिंग गतिविधि को कम कर सकते हैं। सात, ये कोलेस्ट्रॉल के स्तर, वजन, यकृत के कार्य, मधुमेह, रक्त शर्करा के स्तर, आंखों की रोशनी, मोतियाबिंद की शुरुआती शुरुआत के प्रबंधन में सहायता कर सकता है। आठ, इसमें हल्के रेचक गुण होते हैं जो अपच, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल मुद्दों जैसे चिड़चिड़ा आंत्र सिंड्रोम, बवासीर, कब्ज और कई अन्य समस्याओं का समर्थन करने में मदद कर सकते हैं। नौ, ये भारतीय और अमेरिकी जैविक मानकों के अनुसार प्रमाणित है, सिंथेटिक कीटनाशकों के बिना उगाया जाता है और जानवरों पर इसका परीक्षण नहीं किया जाता है। दस, इसमें कीटनाशक, संरक्षक, खाद्य योजक, खाद्य रंग और कीटनाशक शामिल नहीं हैं। ग्यारह, यह R S O C A, U S D A organic, I S O प्रमाणित, food grade packaging, India organic, जैविक भारत, जी एम पी प्रमाणित, एफ एस एस ए आई द्वारा प्रमाणित है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।